Hello and good morning everyone, this is your mentor friend aquibsiddiqui और आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स का एटॉमिक स्ट्रक्चर, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे Atom Origin of Spectra, या कहेंगे बोहर थ्योरी ऑफ या Bohr's model of hydrogen spectrum. तो स्टूडेंट्स देखिए, रदरफोर्ड के मॉडल ऑफ Atom ने तीन चीज़ें हमें बताई थी। क्या था? सबसे पहला ये था कि most of the space is empty, तो इसको आप रफली लिख सकते हो कि Atom के बारे में स्पेस क्या थे, अंदर का ज़्यादातर पा-, स्पेस क्या है, एम्प्टी है। दूसरा कंक्लूजन हमने ये निकाला था, पॉजिटिव एट सेंटर, क्योंकि अल्फा पार्टिकल्स डेविएट हो रहे थे। और तीसरा क्या था, almost whole mass charge at the centre. फिर हम लोग आते हैं Bohr's atomic model. Bohr's atomic model में क्या बताया था भाई, इन्होंने तो Atom का एक आइडिया हमको दे दिया था रफली कि ऐसा होता है, लेकिन बोर ने क्या बताया कि किस ऑर्बिट में कितनी एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर सकता है। तो इन्होंने क्या बताया कि electron can revolve only in those orbits in which it has angular momentum is equal to the integral multiple of h upon 2 pi, और n की वैल्यू आपकी हो सकती है इंटीजर में, मतलब 1 comma 2 comma 3 and so on. And this is what? This is your, this is your angular momentum. Angular momentum. और h क्या था आपका? Planck's constant. तो अगर हम M V R is equals to n times h upon 2 pi को फर्स्ट इक्वेशन दे दें, बेसिकली हम लोग यहाँ पे निकालने वाले हैं आपका radius and velocity of the orbit and velocity on the orbit. फिर निकालेंगे हम लोग वेवलेंथ, और फिर निकालेंगे एनर्जी। चार चीज़ें हम लोग यहाँ पे फाइंड करने वाले हैं। तो सबसे पहला काम, electron revolving in a particular orbit, उसकी हम लोग रेडियस और वेलोसिटी निकालेंगे। तो जैसे मान लेते हैं कि यहाँ पे हमारा एक न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस पे चार्ज कितना होगा, its atomic number multiplied by charge on electron, and let us suppose that कि an electron is revolving, it is having a r distance, so its radius of the circle in which electron is revolving will be r. तो देखिए यहाँ पे दो तरह के फोर्सेस इलेक्ट्रॉन पे होंगे, एक तो इनवर्ट डायरेक्शन में होगा। इलेक्ट्रॉन की बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन पे एक इनवर्ट फोर्स लग रहा होगा, that force will be named as F small E, मतलब कि electrostatic force, and outward force will be equal to centrifugal force, that will be F C. तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि फॉर इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम में इलेक्ट्रॉन ऑब्वियसली है, तो क्या हो रहा होगा, F E should be equal to आपका एफ सी के बराबर होना चाहिए, ठीक है। F E electrostatic forces at a distance of, uh, R between two charges, तो कितना होता है, one upon four pi epsilon naught Q one, मतलब कि Z E multiplied by Q two, मतलब कि E, electron is revolving upon square R square is equal to centrifugal force क्या होता है, मैं लिख देता हूं यहाँ पे, F C is always equal to mass into velocity का square divide by radius of that circle in which it is revolving. तो कितना होगा, M V square by R, this will be your second equation. थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं, आर और आर कैंसिल कर दें तो ये आएगा Z E square upon four pi epsilon naught R is equal to M V square. तो ये थोड़ा सा अपग्रेडेड हो गया है सेकेंड इक्वेशन, लेकिन थोड़ा सा मॉडिफाई कर दिया, ठीक है। इसे आप लोग नोट करें, पॉज करके आप लोग नोट कर सकते हैं। ये आपकी second equation. Now solving, first और सेकंड इक्वेशन को जब सॉल्व करेंगे तो हमें दो चीज़ें मिलेंगी, एक तो रेडियस मिलेगा R N, radius of nth orbit, मतलब यही आर को हमने कह दिया आर एन, एन क्या है, नंबर ऑफ ऑर्बिट या ऑर्बिट नंबर। तो it will be equal to H square epsilon naught N square upon Z E square M pi. अगर हम बात करें for hydrogen and like atoms, Z is equal to कितना हो जाएगा 1। So R N radius of nth orbit would be equal to H square epsilon naught N square upon E square M pi. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि एन स्क्वायर क्या है, अलग लिख दिया हमने, और ये पूरी वैल्यू क्या है आपकी, कांस्टेंट है। From here you can conclude that कि R N is directly proportional to N square, केवल एन पे डिपेंड कर रहा है, क्योंकि आप सबकी वैल्यू जानते हो। ये क्या है, H, that is your Planck's constant, और ये क्या है, एप्सिलॉन नॉट, और ये क्या है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, ये क्या है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, और ये क्या है, पाई। तो सबकी वैल्यूज पता है। After putting all the values we can get the constant number. तो कांस्टेंट नंबर के की वैल्यू कितनी आती है, के आता है पॉइंट फाइव थ्री आर्मस्ट्रॉन्ग। के की वैल्यू कितनी आती है, पॉइंट फाइव थ्री आर्मस्ट्रॉन्ग। इसे आप लोग नोट करें पहले। तो R N is proportional to क्या आया है हमारा, एन स्क्वायर, और R N is equal to आ जाएगा के टाइम्स एन स्क्वायर, और एन की वैल्यू होगी one two three and so on, integer है, और के की वैल्यू हो गई पॉइंट फाइव थ्री। सिंस आपका के इज इक्वल टू कितना है, पॉइंट फाइव थ्री आर्मस्ट्रॉन्ग, तो R N is equal to कितना हो जाएगा, point five three times of N square angstrom. तो फर्स्ट ऑर्बिट के लिए एन बराबर वन, तो आर एन या आर वन कितना हो जाएगा, पॉइंट फाइव थ्री आर्मस्ट्रॉन्ग, मतलब कि के। और अगर are to की बात करेंगे तो कितना होगा, point five three multiplied by two का स्क्वायर, दैट मीन्स कि ये के की वैल्यू है तो के, और यहाँ कितना आ जाएगा, टू टू या फोर, तो कितना हो जाएगा फोर के। और अगर हम आर थ्री की बात करेंगे तो point five three into three का स्क्वायर, दैट मीन्स कि थ्री का स्क्वायर कितना होगा, nine, and point five three is the value of K. So we will be getting the values like this and so on. तो यहाँ से हमने क्या किया, रेडियस की वैल्यू आसानी से निकाल ली, और एन की वैल्यू कितनी होगी, one comma two comma three and so on. तो this is the radius of the orbit. फिर हम लोग बात करेंगे वेलोसिटी की। तो उन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद वेलोसिटी की एक्सप्रेशन क्या आएगी, V N is equal to Z E square upon two H epsilon naught N. From here we can see that V N is equals to, अच्छा, for hydrogen Z is equal to 1. तो हमारा वी एन कितना हो जाएगा, E square upon two H epsilon naught whole multiplied by 1, 1 by n. Here you all can see that कि E is a constant value, H is also a constant, epsilon naught is also a constant, and 2 is also a constant number. That means कि V is inversely proportional to N. Proportionality हटेगी तो एक कांस्टेंट आएगा जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, K dash upon N. और K dash की वैल्यू क्या होगी, ये सारे वर्ड जितने भी, सारा टर्मिनोलॉजी टर्म्स जितने हैं, K डैश क्या होगा, E square upon two H epsilon naught. इन सब की वैल्यूज़ रखने के बाद हमें क्या मिलेगा, इन सब की वैल्यूज़ रखने के बाद मिलेगा हमको 2.19 into ten to the power six metre per second मिल जाएगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि वी एन कितना मिल जाएगा आपको, 2.19 into ten to the power six upon N metre per second. और एन इज इक्वल टू कितना होगा यहाँ से, वन कॉमा टू कॉमा थ्री कुछ भी हो सकता है। अगर हम बात करें वी वन की तो वी वन कितना आएगा, 2.19 into ten to the power six metre per second, that is K. और अगर हम वी टू की बात करें तो 2.19 into ten to the power six upon two metre per second, that is V two is equal to क्या आएगा, K by two. In the same way V three will be K by, sorry, K dash, K dash by 3। और के डैश की वैल्यू आप लोगों को अच्छे से पता है, के डैश की वैल्यू क्या है। तो यहाँ से हमने दो चीज़ें निकाल ली, first one is your radius of the orbit and second one is your velocity of the orbit in which the electron is revolving. So you all can note it down.